असलाम अलेकूं बिस्मिल्ला रह्मान रहीम आज बना रही हूं मैं पालक गोश अगर पसंद आए तो लाइकन सब्सक्राइब कीजिए और शेर कीजिए हम लेगे आदा किलो मटन फिर चार डली प्यास बारी कटी हुई दस कटे पालक के बारी कट लेना चाहिए उसको एक कठ हो आइल अपस्तें चाहना स्ट करते हैं वर्वॉना रखेंगे प्यास डालेंगे यृजओ लाल हो गई उसमें दो चम्माच अथकल सब्सक्राइब दाल देंगे कि कि अधर समर्ण का पेश भून गया है तब झालेंगे मटन को अची तरह से पांस मिनट के लिए भून लेंगे मतन भून गया है उसमें आमक डाल लेंगे फिर भूनेंगे दो मिनट उसको पिर उसमें एक चमच हल्दी पॉर्ड दालेंगे देड़ चमाच मिर्ची बोरा दालेंगे, फिर उसको पांच मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे, फिर उसमें हम तीन गिलास पानी डालेंगे, उसके बाद हम हमारा गोष्ट गला है, नहीं हम चेक करेंगे, यह मारा गोष्ट गल गया है, अब उसमें बारी कटी हुए पालक डाल देंगे, पालक को अच्छा दोना चाहिए, पहले न तो उसमें मठी रहती है, अब उसको मिला लेंगे, अब उसको मिला लेंगे, अब उसको हम ठककन से ठाक देंगे, अब पालक सुपने पानी छोड़ने लगा है, अब उसको हम भोनेंगे, फिर पांश मठ के लिए उसको हम पकाएंगे, फिर चेक करेंगे, हमारा पानी अभी नहीं सुखा है, अब हमारा पानी सुख गया है, अब हम उसको डिशॉट करेंगे, अब हम उसको डिशॉट करेंगे, अगर आपको पाला कोश्ट पसंद आया है, लाइकन सब्क्राइब किजी और शेयर किजी ठीक है अल्ला हफिस। का मारउलब शेयर का सम्क्राइब एकोश्रण करेंगे, एक उत्ला है, सकतर है,